हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग class sixth chapter two whole numbers में क्वेश्चन सेवन डिस्कस करेंगे। मैच द फॉलोइंग है। इधर क्वेश्चन से थ्री क्वेश्चन हैं, इसका रिलेटेड आंसर्स इधर दिया हुआ है। ओके, अभी फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। 425 into 136 is equal to 425 into 6 plus 30 plus 100 है। इधर 136 को ब्रेक करके लिखा है इस साइड में, मीन्स स्प्लिट करके लिखा है। 100 प्लस 30 प्लस 6, इसको ऐड करेंगे तो 136 आती है। ओके, फिर बीच में इधर मल्टीप्लिकेशन है, ये डिस्ट्रीब्यूटिविटी प्रॉपर्टी है इधर, इसलिए आंसर ये आती है distributivity of multiplication over addition है। ओके, सो इसका आंसर इधर एरो बताया गया है। ओके, नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन है 2 into forty nine into fifty is equal to 2 into fifty into forty nine. इधर ये आर एच एस है, ये एल एच एस है, राइट हैंड साइड है ये, ये लेफ्ट हैंड साइड है। दोनों साइड्स हमें सेम नंबर्स देखने के लिए मिल रहे हैं, लेकिन ये 49 into fifty left hand side में है, राइट हैंड साइड में देखेंगे तो 50 इंटू फोर्टी नाइन है। इसका मतलब ये दोनों नंबर्स जो है ना इंटरचेंज करके लिखा है, फिर बीच में इधर मल्टीप्लिकेशन है। ओके, सो इसका आंसर आती है कम्यूटी, कम्यूटेटिविटी अंडर मल्टीप्लिकेशन है। ओके, कम्यूटेटिविटी अंडर मल्टीप्लिकेशन है। Next question, 80 plus 2005 plus 20 is equal to 80 plus 20 plus 2005 है। ये राइट हैंड साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड है, बीच में एडिशन हमें देखने के लिए मिल रहा है। इधर 2005 प्लस 20 है, ओके, लेकिन राइट हैंड साइड में 20 प्लस 2005 है। ये दोनों नंबर्स जो है ना इंटरचेंज किया है लेफ्ट हैंड साइड में एंड राइट हैंड साइड में। ये इसका सम करते हैं तो 80 plus 2005 plus 20, in the same way इसका सम 80 प्लस 20 प्लस 2005, इनका सम करेंगे तो सेम आंसर हमें मिलती है। ओके, इधर बीच में एडिशन है, ये कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी में आती है, सो इसका आंसर कम्यूटेटिविटी अंडर एडिशन है। If you are understood this explanation, please like my video and share with your friends. Who are not subscribed to my channel, please subscribe it. Thank you for watching.